2414 तक आई दिन खबडे आती दी ब्रस्ताचार की किसानों को लखामारने की किसान फांसि लगाता था अब लगाता है क्या फांसि नहीं लगाता इस पर चर्चा नहीं करोगें आप लोग nope end किसान किसान अब आत्मनिरवर है किसान अब किसान अब बैज्ञानिक क्रिशिक कें ती यूरिया के नाम पर अब लाठी नहीं मारी जाती किसानों के साथ मोधी खरा है और यह वह मोधी है जो गरीब मा का बेटा जो मिटी से जुड़ा है वह नहीं जो श्टील का सोने का चमच लेकर पैदा हुआ और आज वह लग वादे पर वादा कर रहे हैं जो सोने का चमच छेकर पैदा हुए हैं मैस्प मुझा कर रहे हैं आप जाकर देखिए पहले का 2000 1314 का किसान का बजट 25,000 करोर हो था आज तीन लाग करोर पार है किसान का बजट और sofort 80,000 किसानों के खाते में देने का काम थाम करते हैं यूडिया कम डेट में डिएपी कमरेट में लाइन नहीं लगानी परती जराओं लठ नहीं मारता है कोई पुलिस वाला हिम्मत नहीं कि उसको कोई लठ मार दे तो देश के साथ किसान है और किसान का एक अपना सम्मान है और किसान का सम्मान देश के परधान मंतरी भी करते हैं और सम्मान करते हैं जिस स्वामी नातन रिपोर्ट की ये लोग बात करते हैं, जिस स्वामी नातन रिपोर्ट की ये लोग केबल चर्चा करते हैं, उस स्वामी नातन जी को भारत रत्म देने का कामी इसी मोधी सरकार्न में हुआ और मोधी जीने ही किया, और आप कहतें किसानों की बात, देखिए इस अंदोलन को मैं पूरा राजनीतिक से प्रेरित मानता हूँ बोल ये कैसे राजनीति से प्रेरित इसलिए है क्योंकि आप अगर साल डेर साल पहले जाएंगे तो इनका देखे भारत जोरो यातरा फ्लॉप भारत निया यातरा फ्लॉप इंडी गठवंदन फ्लॉप एक एक परिवारवादी सब जितने भी परिवारवादी है चाहे बिहार वाला हो चाहे उतर परदेश वाला हो चाहे दिल्ली वाला हो चाहे साउत वाला हो जितने भी परिवारवादी है जितने भी ब्रस्टा चारी थे सब एक हो गए थे और आज उन परिवारवादियों ने इसके पारे मोधी जी कोई ग्राप नहीं राप तार पारनें तो इन लोगों ने शुड़ा जो शूर जो बैजा। ओसंति कि लिग्मियों ने शुक्स करें तो यह क्रिद्ध के सभस्ता दिया करें पारें। हाँ मोधी जी काड़ा बहुत उपर चलागया अब उस ग्राप को नीचे लाओ हमसे तो हो नहीं पाया बिपक्स हो नहीं पाया दस साल के बाद दस साल की सलक्ता के बाद मोधी जी का एक गुत जिक निहान कर पार है यह मत होनी चाहिए सक लाट किसान को फा wir आपने की साना के तरह gonna अचली फाली सांफेम नहीं लगाता है ज़ाइन पहले राठी नहीं नहीं लगाओ यह पखी किसानों को पहले लाठी मारी जाती ती यूरिया के नाम पर अब लाठी नहीं मारी जाती किसानों के साथ मोधी खरा है और यह वह मोधी है जो गरीब मा का बेटा है जो मिटी से जुड़ा है वह नहीं जो श्टील का सोने का चमच लेकर पैदा हुआ और आज वो लगवादे किसान की दर्द किसान के दर्द को नहीं समझ सकता किसान वह है जो आए दिन भारत की मिटी को चूमता है भारत की मिटी को अपने सर माथे लगाता है किसान वह है जो हर समय भारत की मिटी में रहता है यह लोग यह लोग मैं आपको बताना चाहता हूं पहले आंदोलन होते थ अबके किसान टाटा सुफारी ठार फॉर्चुनर बीमड़ु ट्रक्टर उस का नारा गुंज रहा है गस्मीड से लेके चांद तक तिरंगा जंडा गुंज रहा है आज अगर चर्चा होती है तो हर एक के जुवान पे अब की बार चार सो पार का नारा गुंज रहिए है यही दर्द है सीने में कुछ लोगों कि भ्याहर कर टे Совा 6 की बार चार-सो पार यही तो ढर्चार्चाहर्चाहर मैं उपार इन्दराजी ने लाल किले से क्या बोला येज़ के ऐख देश के अद्रक दो दो देश हो छाये रूस का वाइन वार् elly वॉए उस लुकार से घर ने के बारत इसा डेश अधरत बचा साफ तको दगम बृठ एक हलने नहाँद दिया यह भारत है यह मनमोन का भारत नहीं यह मोदी वाला भारत है ध्यान रखिए। और यह कुछ लोग कहते है महिलाओं का संभान है तो सबसे ज़्यादा मोधी सरकार के समय महिलाओं का संभान है युवाओं का सम्मान है चाहिए इंडिया के मादेम सो अज एरपोर्ट को देखिए आज एरपोर्ट कहां से कहां पहुंचा दिया उत्र प्रदेश में जितने पूरे देश में एरपोर्ट होते थे आज उतने कुछ राजियों में मोदीजी ने मिलके बना दिया विकास की बै और में आयोध्या से अभूधवी अमरीका सुजरललैंड जितने बीविदेशी राश्रे हैं आज जितने हमारे देश के कुछ नेता जितने भारत में खरयों के ड़िंतर Euro के मुदी के पाउं को चूने का काम करता है क्योंकि इसको पता है यह मोदी देश की मिट्टी से जुरा है और यह देश के मिट्टी में जरे हुए लोगों को कि सुरुआ करता है उनको साहिता देने काम करता है इसलिए किसान जितने भी हैं समझे अगर आपकी आपकी समस्या को हल करने की चमता अगरकिसी में है तो मोदीजी में है अगर आपके वादों की गेरंटी कोई देता है तुमको लोगों की नीती पर मत जैए और देश को तोरने की साजित करने वालों का विड़ोत कीजिए और फिर से मोधी जी का कमल का बटन दबाएए चार सो पार कराइए बारुत माता की जाए दन्यवाद यह सब वी आईपी किसान है कांग्रेस के बहकाए कांग्रेस के बढ़काए हुए लोग है यह जितने भी है यह सत्ता में आने के लिए कांग्रेस के पास कुछ है नहीं उसको कुछ ना कुछ तो चाहिए कभी किसान कभी कभी किसान नाम पे लड़ाओ लोगों को कभी जातपा